हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे क्लास फ़र्स्ट का व्याकरण का पाठ पंद्रह, मुहावरे। मुहावरे, ये हमारे पाठ का नाम है। पहले मुहावरा का परिभाषा दिया हुआ है, देखिए। वह वाक्यांश जो अपने सामान्य अर्थ को, सामान्य अर्थ यानी अपने जो शब्दों से निकलने वाला जो अर्थ है, उस अर्थ को छोड़कर किसी विशेष यानी विशेष यानी कुछ अलग, अपने शब्दों वाले अर्थ को छोड़कर कुछ अलग अर्थ प्रकट करता है, उसे मुहावरा कहा जाता है। यानी वाक्यांश, यहाँ वाक्यांश शब्द का अर्थ है वाक्य का छोटा सा भाग, यानी ऐसा वाक्य का छोटा सा भाग या ऐसा वाक्यांश जो अपने सामान्य यानी जो शब्द उसके लिखे हुए हैं उस अर्थ को छोड़कर, शब्दों से निकलने वाले अर्थ को छोड़कर एक विशेष अर्थ प्रकट करता है, यानी एक अलग ही अर्थ प्रदान करता है, ऐसे उस वाक्यांश को हम मुहावरा कहते हैं। उदाहरण के स्वरूप देखिए, पहला है यहाँ अपनी खिचड़ी अलग पकाना। यहाँ जो वाक्यांश है कि अपनी खिचड़ी अलग पकाना, अगर इसके शब्दों पे ध्यान दिया जाए तो इसका शब्द का मतलब होगा कि कोई व्यक्ति अपना जो खाने वाली खिचड़ी है उसको अलग बैठ के बना रहा है या पका रहा है। लेकिन यहाँ इस शब्दों, जो इसका शब्द दिया है उसके अर्थ को छोड़कर इसका एक अलग अर्थ है। इसका विशेष अर्थ क्या निकलेगा? सबसे अलग रहना। तो सबसे अलग रहना ये इसका विशेष अर्थ है, अर्थात ये जो वाक्यांश है इसे ही हम मुहावरा कहेंगे। ये अपने सामान्य अर्थ को छोड़ के यानी शब्दों से निकलने वाले अर्थ को छोड़कर कोई अलग अर्थ यानी ये प्रदान कर रहा है, इसीलिए इस वाक्यांश को हम मुहावरा कहेंगे। ऐसे हमारे जो भाषा में कई मुहावरे होते हैं और कई मुहावरों का प्रयोग हम अपनी भाषा में करते ही हैं और इससे हमारी भाषा प्रभावशाली होती है। और कम शब्दों में हम अगर किसी किसी को कुछ चीज़ इस अलग से बताना चाहते हैं तो उसके लिए हम मुहावरा का प्रयोग कर देते हैं और सामने वाला समझ जाता है कि उसका अर्थ क्या है। मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति है जो हम सबसे अलग रहता है, सबसे अलग थलग अपना काम करता हो, तो ऐसे व्यक्ति को हम कहेंगे कि वो तो अपनी खिचड़ी अलग ही पकाता है, यानी सबसे अलग ही रहता है। तो इस तरह से हम इसका भाषा में प्रयोग करते हैं। देखिए कई मुहावरे हैं, पहला हमने देख लिया, दूसरा देखिए अगर मगर करना। अगर मगर करना यानी टाल मटोल करना। अब इसका वाक्य प्रयोग यहाँ दिया हुआ है, मैंने जब भी मैंने चाचा जी से सहायता मांगी वह अगर मगर ही करते रहे, यानी टाल मटोल ही करते रहे। किसी काम को न करने के लिए कोई आनाकानी करता है या टाल मटोल करता है, नहीं करना चाहता है, तो उसी को हम कहते हैं कि अगर मगर करना। तीसरा है देखिए अंग अंग ढीला होना। इस मुहावरा का अर्थ है थक जाना। अंग अंग ढीला होना यानी थक जाना। यहाँ देखिए वाक्य प्रयोग, दिन भर काम करने के बाद मजदूर का अंग अंग ढीला हो जाता है, ये वाक्य प्रयोग है। अंगूठा दिखाना यानी इनकार कर देना। अंगूठा दिखाने का मतलब ये नहीं कि कोई व्यक्ति किसी को थम्स दिखा रहा है या ऑल द बेस्ट का, का सिंबल दे रहा है, नहीं। अंगूठा दिखाना इस मुहावरा का अर्थ है इनकार कर देना। यहाँ वाक्य प्रयोग देखिए, जब मैंने सेठ जी से कुछ रुपए मांगे तो उन्होंने मुझे अंगूठा दिखा दिया, यानी मदद करने से इनकार कर दिया।
उसके बाद है पांचवा, अग्रिम पंक्ति में आना यानी सबसे आगे रहना। अग्रिम पंक्ति में आना यानी सबसे आगे रहना। अब इसका वाक्य प्रयोग देखिए, अनीता हमेशा हर कक्षा में अग्रिम पंक्ति में ही रही, यानी हमेशा आगे ही रही। सिक्स है, आँखें खुलना यानी वास्तविकता समझ में आना। आँखें खुलने का मतलब ये नहीं कि कोई नींद से जगा हुआ है। यहाँ आँखें खुलना इस मुहावरे का अर्थ है, इस वाक्यांश का अर्थ है कि वास्तविकता समझ में आना। इसका वाक्य प्रयोग देखिए, जब मैंने अब जब अपने बेटे की बुरी आदतों का पता माता पिता को चला तो उनकी आँखें खुल गई, यानी उन्हें वास्तविकता का पता चल गया कि उनका बेटा कैसा है। उसके बाद है सेवन नंबर पे आँखों से ओझल होना यानी छिप जाना। आँखों से ओझल हो जाना यानी छिप जाना। देखते ही देखते रेलगाड़ी आँखों से ओझल हो गई यानी छिप गई। कहर ढाना यानी अत्याचार करना। कहर ढाना इस मुहावरा का अर्थ होता है अत्याचार करना। वाक्य प्रयोग देखिए इसका। आतंकवादियों ने पूरे संसार में कहर ढा रखा है यानी अत्याचार कर रखा है। कफन सिर पर बांधना यानी मरने के लिए तैयार रहना। इसका वाक्य प्रयोग देखिए, भारतीय सैनिक हमेशा सिर पर कफन बांधे रहते हैं, यानी भारतीय सैनिक हमेशा अपने जान न्यौछावर, अपने देश के लिए अपनी जान न्यौछावर करने के लिए तैयार रहते हैं। टेन नंबर पे देखिए, काम आना यानी युद्ध में शहादत या युद्ध में मृत्यु पाना, इसे कह सकते हैं युद्ध में मृत्यु होना। काम आना यानी युद्ध में शहादत या युद्ध में शहीद होना या युद्ध में मृत्यु पाना। इसका वाक्य प्रयोग देखिए, कारगिल युद्ध में कई वीर काम आए। उसके बाद ग्यारह है, काया पलट होना। काया पलट होना यानी किसी वस्तु का रूप ही बदल जाना। ये मुहावरा है काया पलट होना, इसका अर्थ होता है किसी भी व्यक्ति या किसी भी वस्तु का रूप पूरी तरह से बदल जाना। वाक्य प्रयोग देखिए, 2018 तक तो दिल्ली की, की काया पलट जाएगी, ये वाक्य प्रयोग है। उसके बाद कान भरना, इस मुहावरा का अर्थ है चुगली करना। स्वाति हमेशा मेरे विरुद्ध मम्मी के कान भरती रहती है, यह है इसका वाक्य प्रयोग। कमल तो सॉरी कलम तोड़ना, इस मुहावरा का अर्थ है बहुत सुंदर लिखना। कलम तोड़ना यानी पेन को तोड़ना नहीं, कलम तोड़ना इस मुहावरा का अर्थ होता है बहुत सुंदर लिखना। सूरदास जी ने सूरसागर लिखने में कलम तोड़ दी, यानी सूरदास जी ने अपनी जो कविता सूरसागर लिखी है उसमें इतना सुंदर लिखा है, बहुत ही सुंदर उसको लिखा है। उसके बाद देखिए, कान कतरना, ये मुहावरा है, इसका अर्थ है बहुत चालाक होना। कान कतरना यानी बहुत चालाक होना। तुम राजू को मूर्ख मत समझो, वो बड़ों बड़ों के कान कतरता है, यानी वो बहुत ही चालाक है। गप्पे हाँकना यानी व्यर्थ की बातें करना। गप्पे हाँकना उसकी आदत बन चुकी है, यानी व्यर्थ की बातें करना उसकी आदत बन चुकी है। गले का हार, इस मुहावरा का अर्थ होता है बहुत प्यारा। यहाँ वाक्य प्रयोग है, राहुल इकलौता पुत्र होने के कारण अपने माता पिता के गले का हार है।
नमक मिर्च लगाना। नमक मिर्च लगाना इस मुहावरा का अर्थ होता है बढ़ा चढ़ाकर बोलना। तो यहाँ वाक्य प्रयोग दिया है, औरतें हमेशा हर बात को नमक मिर्च लगाकर बोलती हैं। उसके बाद है ये नाक में दम करना, इस मुहावरा का अर्थ है परेशान करना। नाक में दम करना यानी परेशान करना। और इसका वाक्य प्रयोग देखिए, पार्थ की हरकतों ने शिक्षकों की नाक में दम कर दिया है, यानी शिक्षकों को एकदम एक परेशान कर दिया है शिक्षकों को। उसके बाद नाक पर गुस्सा यानी तुरंत क्रोध। नाक पर गुस्सा होना या नाक पर गुस्सा, ये इस मुहावरा का अर्थ होता है तुरंत क्रोध। यहाँ वाक्य प्रयोग देखिए देखिए, गुस्सा तो उसके नाक पर रहता है। उसके बाद ये है बीस नंबर पे जो मुहावरा है, छक्के छुड़ाना यानी बुरी तरह हराना। इसका वाक्य प्रयोग देखिए, युद्ध में भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना के छक्के छुड़ा दिए। दाल न गलना, काम न बनना। दाल न गलना इसका मतलब ये नहीं कि दाल को पकाना है या दाल पकी नहीं है। यहाँ दाल न गलना इस मुहावरों का अर्थ होता है काम न बनना। चलते बनो, यहाँ तुम्हारी दाल नहीं गलेगी, यानी तुम्हारी, तुम्हारा काम यहाँ नहीं होगा। ये हो गया इसका वाक्य प्रयोग। उसके बाद देखिए, यहाँ आपको अभ्यास कार्य दिया हुआ है, पुस्तक अभ्यास कार्य लिखा है। प्रश्न दो, प्रत्येक मुहावरों का अर्थ छाट कर लिखिए। यहाँ आपको हेल्पिंग बॉक्स दिया है, मुहावरों का अर्थ छाटने के लिए दिया हुआ है, यहाँ से छाट के आपको सामने यहाँ यहाँ लिखना है। चलिए शुरू करते हैं इस प्रश्न को हल करना। पहला है अंगूठा दिखाना। अभी आपने पढ़ा कि अंगूठा दिखाना यानी साफ इनकार कर देना, तो साफ इनकार कर देना हम यहाँ लिख लेंगे। उसके बाद है खून सूखना यानी डर जाना, खून सूखना यानी डर जाना। उसके बाद है गले का हार यानी बहुत प्यारा, यहाँ है उसका अर्थ बहुत प्यारा। फूला ना समाना, इस मुहावरा का अर्थ है बहुत खुश होना। फूला ना समाना इस मुहावरा का अर्थ होगा बहुत खुश होना। उसके बाद है गप्पे हाँकना, इस मुहावरा का अर्थ है व्यर्थ की बातें करना। यहाँ लिखा है उसको हम यहाँ लिखेंगे व्यर्थ की बातें करना। खरी कोटी सुनाना यानी भला बुरा कहना, उसको हम यहाँ लिखेंगे भला बुरा कहना। तो इस तरह से हमारा ये प्रश्न हल हो जाएगा। आगे देखिए प्रश्न तीन, प्रश्न तीन देखिए, चित्र देखकर मुहावरा पूरा कीजिए और उसका अर्थ भी लिखिए। चित्र देखना है और चित्र देख के हमें मुहावरा पूर्ण करना है, उसका अर्थ भी लिखना है। पहले ये चित्र देखिए, ये चित्र दिया है आँख, जो चित्र है उसी चित्र का हमें नाम लिखना है। यहाँ हमने लिख दिया आँख और मुहावरा जो मुहावरा बन गया वो है आँख लगना। उसके बाद है ये चित्र देखिए, ये है नाक और आगे लिखना है नाक, सॉरी आगे लिखा है नाक कटवाना, तो मुहावरा हो गया नाक कटवाना।
उसके बाद यहाँ है चित्र देखिए, यहाँ लिखा है ईद का, ये सूर्य नहीं है चाँद है, याद रखिएगा ये सूर्य नहीं चाँद है, तो हम यहाँ चाँद लिखेंगे, ईद का चाँद होना। उसके बाद है ये घी के, ये लिखा हुआ है, ये देखिए दिया या दिए, हम यहाँ दिए लिखेंगे, घी के दिए जलाना। तो इस तरह से चित्र देख के हमने मुहावरा पूर्ण कर लिया। अब उसका अर्थ देखिए, आँख लगना यानी सो जाना, कान सॉरी नाक कटवाना यानी बेइज्जती कराना, ईद का चाँद होना यानी बहुत दिनों बाद दिखाई देना, घी के दीपक जलाना यानी खुशियाँ मनाना, ये इस मुहावरों का अर्थ है। उसके बाद हम देखेंगे इसका नोटबुक वर्क। हम लिखेंगे पाठ पंद्रह मुहावरे। यहाँ पहला प्रश्न है, मुहावरा टेढ़ी खीर का क्या अर्थ है? ये लिखा हुआ है टेढ़ी खीर का क्या अर्थ है, तो उत्तर होगा मुहावरा टेढ़ी खीर का अर्थ होता है कठिन कार्य। मुहावरा गले का हार का क्या अर्थ है? तो मुहावरा जो होता है गले का हार, उसका अर्थ होता है बहुत प्यारा। उसके बाद प्रश्न तीन है कि मुहावरा किसे कहते हैं, यह है प्रश्न। उत्तर देखिए, वह वाक्यांश जो अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करता है उसे मुहावरा कहा जाता है। वह वाक्यांश जो अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करता है उसे हम मुहावरा कहते हैं। ये है सारा प्रश्न उत्तर जो आपको अपने नोटबुक करना है, नोटबुक में पूर्ण करना है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you student, have a nice day everyone.